नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel competitive अवतार पर। दोस्तों, काफ़ी दिन के बाद हम आप लोगों से इंटरेक्ट हो रहे हैं, लेकिन एक बहुत ही बेस्ट टॉपिक, बहुत ही मस्त टॉपिक के साथ हम इंटरेक्ट हो रहे हैं। वो टॉपिक है G20। आज हम बात करेंगे G20 के बारे में, किस वजह से आजकल चर्चा में है और कितने इसमें कंट्री शामिल हैं, और 2022 में जो इसका समिट हुआ है वो कहाँ हुआ है, 2023 में वो समिट और समिट जो होने वाला है वो कहाँ होने वाला है, अध्यक्ष इसके कौन हैं। अध्यक्ष की अगर हम बात करें तो वो अभी हम आप लोगों से बता दे रहे हैं, अध्यक्ष हैं इस टाइम पे माननीय नरेंद्र मोदी जी, हमारे प्राइम मिनिस्टर, वो अध्यक्ष हैं। और 2023 में कहाँ होने वाला है ये हम आपसे बात करेंगे वीडियो में। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, जैसा कि हम देख पा रहे हैं, 20 वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स का समूह G20 और 20 का समूह के रूप में भी जाना जाता है। इसे G20 को 20 का समूह के रूप में भी जाना जाता है, जो कि विश्व की 20 प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के वित्त मंत्रियों और केंद्र बैंक के गवर्नर्स का एक संगठन है, जिसमें 19 देश और यूरोपीय संघ शामिल हैं, जिसका प्रतिनिधित्व यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष और यूरोपीय केंद्रीय बैंक द्वारा किया गया है। ठीक है, अगर हम बात करें 2017 तक समूह के 20 सदस्य हैं। वो 20 सदस्य कौन से हैं? Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, यूरोपीय संघ, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, टर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है, स्पेन स्थायी अतिथि है जो हर वर्ष आमंत्रित होता है। ओके दोस्त, अच्छा ये भी हम बात करेंगे, हमने कहा था कि G20 इस टाइम चर्चा में है, तो चर्चा में क्यों है इसके बारे में भी हम जानेंगे। हाल ही में G20 के 17वें वार्षिक शिखर सम्मेलन की मेज़बानी की गई है, जिसे इंडोनेशिया की अध्यक्षता में बाली में ठीक है, बाली एक सिटी है, शहर है इंडोनेशिया का, वहाँ पे जो है इसकी मेज़बानी हुई है G20 की। अच्छा, इसका जो रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर इसका जो विषय है, इसके तहत ये आयोजित किया गया था। एक बार दोबारा देख लेते हैं, रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, ये इसका विषय यानी थीम, ये भी हमें पता होनी चाहिए। अच्छा, चर्चा में इसलिए भी कह सकते हैं, अब भारत ने G20 की अध्यक्षता का प्रभार संभाल लिया है, यानी G20 के अध्यक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बन गए हैं और 18वां शिखर सम्मेलन 2023 में भारत में आयोजित होने वाला है। ओके दोस्त, इसलिए ये जो है G20 चर्चा में अधिक है और इसके जो क्वेश्चन हैं वो पूछे जा सकते हैं, ये ज़्यादा अपेक्षा की जा सकती है। अच्छा, अगर हम बात करें शिखर सम्मेलन के परिणाम, यानी कि जो इससे पहले हुआ है 2017 में, इनके परिणाम क्या हुए हैं और इसके परिणाम जो 23 में इंडिया में होने वाला है उसके परिणाम क्या हो सकते हैं। रूसी आक्रामकता की निंदा की जा सकती है, रूसी आक्रामकता की निंदा, ये पहला पॉइंट है। सदस्य देशों ने यूक्रेन में रूस की आक्रामकता की कड़े शब्दों में निंदा करते हुए एक घोषणा को अपनाया और इसे बिना शर्त वापस लेने की मांग की है। उन्होंने यह भी स्वीकार किया है कि अधिकांश सदस्यों ने यूक्रेन में युद्ध की निंदा, स्थिति और प्रतिबंधों को लेकर विभिन्न विचार और अलग अलग आकलन किए थे। यानी कह सकते हैं कि जो G20 शिखर सम्मेलन है उसका बहुत बड़ा असर जो यूक्रेन का युद्ध चल रहा है रसिया से, ठीक है, उस पर भी बहुत बड़ा असर पड़ने वाला है और हो सकता है उसमें कुछ सुधार किए जा सकें, क्योंकि 20 कंट्रियों का एक ग्रुप है तो उसमें जो भी मामले उठाए जाएंगे तो वो 20 यानी कि बीसों देशों को वो चीज़ें माननी पड़ेंगी। ठीक। अच्छा, <clears throat> अर्थव्यवस्था पर फोकस किया जा रहा है, वैश्विक अर्थव्यवस्था पर फोकस भी G20 का है। G20 अर्थव्यवस्थाओं ने अपनी घोषणा में ब्याज दरों में वृद्धि को सावधानीपूर्वक गति देने पर सहमति व्यक्त की है और मुद्रा के मामले में बढ़ी हुई अस्थिरता को लेकर चेतावनी दी है, जिसमें कोविड-19 महामारी को ठीक करने पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। ठीक है दोस्त, यानी कि जो G20 का शिखर सम्मेलन रहा है वो उसका जो फोकस है वैश्विक अर्थव्यवस्था पर भी काफ़ी निर्धारित होता है। ठीक। अच्छा, उसके आगे एक पॉइंट है खाद्य सुरक्षा। खाद्य सुरक्षा में भी फोकस किया गया है इसका।
खाद्य सुरक्षा में नेताओं ने खाद्य सुरक्षा चुनौतियों से निपटने के लिए समन्वित कार्यवाही करने का वादा किया और ब्लैक सी ग्रेन पहल की सराहना की है। एक पहल है, योजना है कह सकते हो, ब्लैक सी ग्रेन, इस पे भी बहुत ही ज़्यादा ध्यान केंद्रित किया गया है G20 का। और उसके अगले पॉइंट की अगर हम बात करें, जलवायु परिवर्तन पे भी ध्यान दिया गया है। जलवायु परिवर्तन, अब ये मान लीजिए कि जो ये हम टॉपिक रखे हैं, इसमें जो हमने निचोड़ रखा है, ठीक है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कह सकते हैं यूपीएससी के क्वेश्चनों में भी, मतलब पेपर में भी पूछा जा सकता है। बहुत ही बेस्ट चीज़ें इसमें रखी गई हैं। G20 नेताओं ने वैश्विक तापमान वृद्धि को 5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने के प्रयासों को आगे बढ़ाने पर सहमति व्यक्त की, ये पुष्टि करते हुए कि वे जलवायु परिवर्तन पर 2015 पेरिस समझौते के तापमान लक्ष्य के साथ खड़े हैं। ठीक है, यानी कि इनका फोकस जो है तापमान वृद्धि को भी लेकर है, ठीक, उस पर भी नियंत्रण करने को सोचा गया है। डिजिटल परिवर्तन, नेताओं ने सतत विकास लक्ष्यों तक पहुंचने में डिजिटल परिवर्तन के महत्व को पहचाना है। G20 का जो सम्मेलन हुआ है इंडोनेशिया में, वहाँ पे नेताओं ने इस बात पे भी सहमति जताई है कि जो है डिजिटल परिवर्तन के महत्व को भी पहचाना जा सके। उन्होंने विशेष रूप से महिलाओं, लड़कियों और कमज़ोर स्थितियों में रह रहे लोगों के लिए डिजिटल परिवर्तन के सकारात्मक प्रभावों का दोहन करने हेतु डिजिटल कौशल एवं डिजिटल साक्षरता को और अधिक विकसित करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को प्रोत्साहित किया है। और स्वास्थ्य पे भी काफ़ी ध्यान दिया गया है। G20 नेताओं ने या कंट्रियों ने मिल के स्वास्थ्य पे भी ध्यान दिया है। नेताओं ने स्वास्थ्य और स्थायी रिकवरी को बढ़ावा देने के लिए अपनी निरंतर प्रतिबद्धता व्यक्त की, जो सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज को प्राप्त करने और उसे बनाए रखने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। उन्होंने विश्व बैंक द्वारा आयोजित महामारी की रोकथाम, तैयारी और प्रतिक्रिया के लिए एक नए वित्तीय मध्यस्थ कोष की स्थापना का स्वागत किया है। यानी एक कोष बनाया जाएगा, फंड तैयार किया जाएगा, ठीक है, ताकि अगर स्वास्थ्य की कोई भी बात आ जाए तो उसके लिए, उसकी रोकथाम के लिए जो भी प्रतिक्रिया उठाई जाए उस पर ध्यान दिया जा सके।
अच्छा, अब आप देख लीजिए G20 के सदस्य देशों के समक्ष चुनौतियाँ क्या हैं। इन फ्यूचर चुनौतियाँ, यानी कि क्या कह सकते हो, G20 पे और भी ज़्यादा बर्डन पड़ सकता है। G20 पर और भी ज़्यादा बर्डन पड़ सकता है। वो चुनौतियाँ क्या हैं? यूक्रेन पर रूस के आक्रमण का प्रभाव, ये पहला पॉइंट है। रूस द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण ने न केवल बड़े पैमाने पर भू राजनीतिक अनिश्चितता पैदा की है, बल्कि वैश्विक मुद्रास्फीति को भी बढ़ावा दिया है। यानी कह सकते हो कि महंगाई पे भी कंट्रोल नहीं किया जा सका है और महंगाई दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। पश्चिम द्वारा लगाए गए प्रतिबंधों ने स्थिति को और भी खराब कर दिया है। कई देशों में ऐतिहासिक मुद्रास्फीति के उच्च स्तर ने इन देशों में क्रय शक्ति को कम कर दिया है और इस प्रकार आर्थिक विकास को धीमा कर दिया है। यानी कह सकते हो कि जो मुद्रास्फीति है, महंगाई जो बढ़ती जा रही है दिन पर दिन, उसका कारण यूक्रेन और रूस का जो आक्रमण है, यानी कि जो लड़ाई है वहाँ की, उसका बहुत बड़ा कारण है कि यहाँ मार्केट में महंगाई हमें बढ़ती नज़र आ रही है। ठीक है दोस्त, तो ये भी एक चुनौती है G20 के लिए। कई देशों में मुद्रास्फीति का ये कारण है कि बहुत ज़्यादा ही आर्थिक विकास को धीमा कर दिया गया, यानी कि वहाँ पे अगर बात करें तो महंगाई आसमान छू रही है। ठीक है दोस्त, तो इसका बहुत बड़ा कारण है यूक्रेन और रूस का। उच्च मुद्रास्फीति के जवाब में देशों के केंद्रीय बैंकों ने ब्याज दरों में वृद्धि की है, जिसके कारण आर्थिक गतिविधियों में कमी आई है। यूएस और यूके जैसी कुछ प्रमुख अर्थव्यवस्थाएं मंदी का सामना करने के लिए तैयार हैं। अन्य जैसे कि यूरो के क्षेत्र के देशों की गति धीमी होकर लगभग ठप होने की संभावना है। यानी कह सकते हो जहाँ पे यूरो चल रहा है जिन देशों में, वहाँ बहुत ही प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी समस्या है। मुद्रास्फीति की बहुत बड़ी समस्या है जिन देशों में यूरो करेंसी है। वैश्विक विकास के प्रमुख इंजनों में से एक चीन में भी तीव्र मंदी देखी जा रही है, क्योंकि यह एक रियल एस्टेट संकट से जूझ रहा है। यानी कि आप कह सकते हो चाइना जैसे देश मंदी से जूझ रहे हैं, तो महंगाई की मार से जो है चाइना भी पस्त है। बढ़ते भू राजनीतिक मतभेद, विश्व की अर्थव्यवस्था भू राजनीतिक बदलावों से जूझ रही है, जैसे कि अमेरिका और चीन के बीच तनाव, जिन्हें दुनिया की दो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएं माना जाता है, या फिर ब्रेग्जिट निर्णय के मद्देनज़र ब्रिटेन और यूरोपीय क्षेत्र के बीच व्यापार में गिरावट। यानी कि उधर अमेरिका और चाइना का भी तनाव है, दोनों के देशों के बीच में तनाव है, और अमेरिका और चाइना सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था मानी जाती है, तो उसका भी असर बहुत ज़्यादा है व्यापार पर।
G20 के अगर हम परिचय की बात कर लें तो G20 के और बारे में भी हमें बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि इसका गठन कब हुआ, ठीक है, और कितनी आबादी में कह सकते हो कितनी आबादी G20 से जुड़ी है, ठीक, इन चीज़ों को भी हम जानेंगे। G20 का गठन वर्ष 1999 यानी कि 1999 में G20 का गठन हुआ। के दशक के अंत के वित्तीय संकट की पृष्ठभूमि में किया गया था, जिसने विशेष रूप से पूर्वी एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया को प्रभावित किया था। इसका उद्देश्य मध्यम आय वाले देशों को शामिल करके वैश्विक वित्तीय स्थिरता को सुरक्षित करना था। साथ में G20 देशों में दुनिया की 60% आबादी, वैश्विक GDP का 80% और वैश्विक व्यापार का 75% शामिल है। तो दोस्त, ये रहा हमारा G20 का वीडियो, और मुझे आशा है कि जो है आप लोग इससे मेन मेन अपने यूज़ वाले जो पॉइंट हैं वो आप अपनी कॉपी पे नोट कर लेंगे, नोटबुक में नोट कर लेंगे, ठीक है, और उसे हम टाइम टाइम से रिवाइज़ करते रहेंगे। अगर कोई भी एग्ज़ाम है इन फ्यूचर में, अगर अभी दिसंबर में या जनवरी फरवरी में कोई भी एग्ज़ाम है, जैसे कि SSC का CHSL है, CGL है, 10+2 है, ठीक, MTS है, इस टाइप के एग्ज़ाम हैं, या और भी UPSSSC के एग्ज़ाम्स हैं, ठीक है, इलाहाबाद हाई कोर्ट के एग्ज़ाम्स हैं, उनमें इन जो हमने पढ़ा है इसमें से मुझे नहीं लगता कि एक आध क्वेश्चन ज़रूर ही मिलेंगे हर पेपर में। तो इसे हम दिमाग से पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ लेंगे इसे, ठीक है, ताकि एक एक पॉइंट हमारे दिमाग में फीड हो जाए। दोस्त, G20 देशों का पहला काम बढ़ती महंगाई पर नियंत्रण करना है। साथ ही सरकारों को कर्ज के स्तर को अनिवार्य रूप से बढ़ाए बिना कमज़ोर लोगों की मदद करने के तरीके खोजने होंगे। इससे संबंधित एक प्रमुख चिंता यह सुनिश्चित करना होगा कि बाहरी जोखिमों की सावधानीपूर्वक निगरानी की जाए। आगे देखें अगर तो व्यापार को लेकर G20 नेताओं को अधिक खुले, स्थिर और पारदर्शी नियम आधारित व्यापार पर जोर देने की आवश्यकता है, जो वस्तु की वैश्विक कमी को दूर करने में मदद करेगा। वैश्विक मूल्य श्रृंखलाओं के लचीलेपन को मजबूत करने से भविष्य के झटकों से बचने से मदद मिलेगी।
सो दोस्तों, ये रही आज की वीडियो। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ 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 कमेंट ज़रूर करें, वीडियो कैसी लगी है बताएं। Thank you.